Hey guys welcome back to the channel once again hopefully आप सब लोग एकदम अच्छे से होंगे, खुश होंगे, सेहतमंद होंगे। आज एक छोटी सी वीडियो शेयर कर रही हूँ जो कि महाशिवरात्रि के नेक्स्ट डे की है, जिसमें कि मैं एक सिंपल कुकिंग आप लोगों के साथ शेयर करूँगी, जिसमें कि मैं आप लोगों के साथ शेयर करूँगी beans coconut ki subji, साथ में शेयर करूँगी tamatar wali arbi ki subji. एंड आप अपने डेली की आटे में बाजरे को कैसे इंक्लूड कर सकते हैं, बाजरे के आटे को, ताकि आपका रेगुलर वाला आटा और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाए, ये भी शेयर करूँगी। और अपनी डेली की पूजा में मैं क्या-क्या करती हूँ, जो भी मेरी रहती है वो भी इस वीडियो में शेयर करूँगी। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले मैं बना रही हूँ beans coconut ki subji. Beans आलू की सब्ज़ी तो आपने बहुत बार खाई होगी, लेकिन ये मैं बना रही हूँ थोड़ी सी स्पेशल अलग हटके, that is beans coconut ki subji. तो मैंने कढ़ाई ली थी, उसमें डाला है थोड़ा सा ऑयल। ऑयल गर्म हो गया था, फ्लेम को कर दिया मीडियम। मीडियम फ्लेम पर मैंने इसमें डाला है थोड़ा सा जीरा और साथ में ही डाली है हल्दी। इन दोनों ही मसालों को थोड़ा सा हम सौटे कर लेंगे। और मैंने पहले से ही beans को काट के और वॉश करके रेडी कर लिया था, उसको डाल दिया कढ़ाई के अंदर। सबसे पहले इसको जीरा और हल्दी के साथ थोड़ा सा चला लेंगे। एंड अब मैं इसमें डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक। नमक को भी सब्जी में कर देंगे मिक्स अच्छे से। एंड सब्जी को कवर करके मीडियम फ्लेम पर जब तक चला लेंगे जब तक कि beans अच्छे से सॉफ्ट नहीं हो जाता है। बीच-बीच में चलाते रहेंगे ताकि सब्जी नीचे से लगेगी नहीं। सब्जी ऑलमोस्ट 95% पक गई है, लेकिन इसको और कम्प्लीटली अच्छे से पकाने के लिए मैंने इसमें 2 चम्मच डाला है पानी और एक बार और मिक्स किया है और कवर करके इसको थोड़ी देर और पका लेंगे। सब्जी के कम्प्लीटली पकने के बाद इसमें हम डाल देंगे कुछ बेसिक मसाले, जैसे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, सूखा धनिया, गरम मसाला, और उसके बाद ही हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा डेसिकेटेड कोकोनट। जितनी आपकी सब्जी हो उस हिसाब से आप डाल दीजिएगा। तो यहाँ पर मैंने करीबन 2 से 3 छोटी चम्मच इसमें डाल दिया है और इसको कर देंगे मिक्स। कवर करके अराउंड 1 से 2 मिनट और पका लेंगे और फिर हमारे यहाँ पर कोकोनट beans ki subji बनकर हो जाएगी तैयार। एंड ट्रस्ट मी फ्रेंड, ये सब्जी ना खाने में बहुत ही टेस्टी लगती है। ऑन द अदर साइड मैंने एक बड़े मिक्सिंग बोल में लिया है 1 कप गेहूं का आटा और अब मैं इसमें डाल दूंगी 1/4 कप बाजरे का आटा। तो बाजरे का आटा मैंने इस विंटर्स में पूरा 1 किलो मंगाया था, मेरा थोड़ा सा ही बचा है क्योंकि मैं 2-3 बार लड्डू बना चुकी हूँ। तो वो जो मेरा थोड़ा सा बचा है उसको मैं गेहूं के आटे में मिक्स करके डेली उसकी चपाती या पराठे बना लेती हूँ। तो जो रेगुलर आटा है वो और भी ज़्यादा हेल्दी हो जाता है। तो बस अब इस गेहूं का आटा और जो बाजरे का आटा इसमें डाल दूंगी स्वाद के अनुसार नमक, और जैसे हम रेगुलर में आटा लगाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरीके से मैं इसको लगा लूँगी।
तो अगर आप अपने रोज़ के आटे में जो गेहूँ का आटा होता है उसमें थोड़ा सा बाजरे का आटा मिला देंगे और फिर उसकी चपाती या पराठे बना के खाएँगे तो वो आपका जो आटा है हेल्दी ज़्यादा हो जाएगा, बच्चों के लिए भी हेल्दी रहेगा, आपके लिए भी हेल्दी रहेगा। प्लस विंटर्स में तो बाजरा खाना वैसे भी बहुत अच्छा माना जाता है। यहाँ पर आटा भी लग के हो गया है तैयार। आप चाहें तो आप इसकी तुरंत भी चपाती बना सकते हैं, चाहे तो इसको 10 मिनट के लिए रेस्ट करने के लिए भी छोड़ सकते हैं। Now moving on to the third recipe that is tamatar wali arbi ki sabji। तो मैंने वही सेम कढ़ाई ले ली है जिसमें beans coconut बनाया था और उसमें ले लिया थोड़ा सा ऑयल। ऑयल गर्म हो गया था, फ्लेम को कर दिया है मीडियम। मीडियम फ्लेम पर इसमें मैंने डाला है अजवाइन, क्योंकि अरबी की सब्ज़ी को अजवाइन में ही बनाया जाता है। साथ में डाल दिया थोड़ी सी हल्दी, दोनों ही चीज़ों को अच्छे से सौटे कर लिया है और इसमें मैंने डाल दिया है दो टमाटर, अदरक की प्योरी जिसको कि मैंने मिक्सी में ब्लेंड कर लिया था और इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और साथ में ही हम डाल देंगे इसमें कुछ रेगुलर मसाले जैसे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, सूखा धनिया, गरम मसाला पाउडर और यहाँ मेरे पास है हींग का पानी, साथ में ही मैं इसमें हींग का पानी डाल दूँगी। सभी चीज़ों को मिक्स कर देंगे और इस टमाटर की प्यूरी को जब तक पका लेंगे जब तक कि इससे ऑयल रिलीज़ नहीं हो जाता है। टमाटर से ऑयल सेपरेट हो गया था और अब मैं इसमें डाल दे रही हूँ उबली हुई अरबी जिसको कि मैंने पील ऑफ कर लिया है और बस इसमें साथ में ही डाल दूँगी थोड़ा सा पानी, क्योंकि इस सब्ज़ी को मेरे को थोड़ा सा लटपटा सा बनाना है। स्वाद के अनुसार डालूँगी नमक और उसके बाद मिक्स करके कवर करके थोड़ी देर इस सब्ज़ी को हम और पका लेंगे तो हमारी टमाटर वाली जो अरबी की सब्ज़ी है वो भी बनके हो जाएगी तैयार। अब बस लास्ट में बना लूँगी बाजरा और गेहूँ के आटे का जो मैंने आटा लगाया था उससे चपाती बना लूँगी। आप चाहें तो उसके पराठे भी बना सकते हैं। और उसके बाद सबसे पहले मैं भव को खाना खिलाऊँगी। तो मैं सोच रही थी कि शिवरात्रि पर भी एक व्लॉग बना के उसको अपलोड करूँ, क्योंकि शिवरात्रि पर मैंने बहुत अच्छी सी रेसिपीज़ बनाई थी, हेल्दी भी थी, जिसमें मैंने शकरकंदी, मखाने बहुत सारी चीज़ें यूज़ करी थी। लेकिन शिवरात्रि वाले दिन भव को फ़ीवर आ गया था तो मैं उस व्लॉग को नहीं बना पाई, बट आगे कभी वो रेसिपीज़ आप लोगों के साथ ज़रूर शेयर करूँगी। तो बस अब मैं यहाँ पर सबसे पहले मैं भव को खाना खिला दूँगी। एंड अब ये रिकॉर्डिंग है जो मैंने आपसे डिनर अभी शेयर किया था उसके नेक्स्ट डे का। तो मैं अपनी पूजा में शावर लेने के बाद सबसे पहले अपने लड्डू गोपाल जी, शिव जी भगवान जी और सालिग्राम जी को स्नान कराती हूँ। उनकी एक सेपरेट टावल बना रखी है, फिर उनको पोंछती हूँ, उनका श्रृंगार करती हूँ लड्डू गोपाल जी का और उसके बाद उनका कुछ भोग प्रसाद लगाती हूँ। तो अभी आज मैंने नहाकर लंच की तैयारी नहीं करी है, तो अभी मैं आज नट्स का भोग लगाऊंगी। नट्स में मैं कभी काजू का भोग लगाती हूँ, कभी बादाम का। और जो भगवान जी के नहाने का पानी होता है उसको मैं पौधों में चढ़ा देती हूँ, उसको मैं वेस्ट नहीं करती हूँ। और भगवान जी की एक छोटी सी लुटिया है उसमें मैं भगवान जी का पानी भर देती हूँ।
पूजा करने के बाद मेरी कोशिश रहती है एक माला चैंटिंग डेली करने की। एंड ऐसा बिल्कुल नहीं है that I am very regular in mala chanting but I try my best कि कैसे भी पाँच से दस मिनट का टाइम निकाल के एक माला चैंटिंग ज़रूर करूँ। तो बस मैं अब यहाँ पे अपनी एक माला चैंटिंग कर लूँगी। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो में कुछ भी अच्छा लगा हो तो लाइक करें, फ्रेंड्स फैमिली के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना to become a part of my family. मिलूंगी नेक्स्ट व्लॉग में, जब तक के लिए take care, bye and thank you.